नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने कल एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरह का हो सकता है। दोस्तों कल हमने सिंपल सा Nifty के लिए हमने ये बात कही थी कि अगर Nifty आपको 18,530 के ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है तो यहाँ पर आप बाय करने के लिए मार्केट में सोचेंगे। और गैप डाउन ओपन होने के बाद भी मार्केट ने बहुत शानदार रिकवरी यहाँ पर दिखाई दी। और मैंने आपको कुछ दिन पहले भी ये चीज़ बोली थी, इस दिन के लिए ये चीज़ बोली थी मैंने कि अगर मार्केट आपको इस पर्टिकुलर जोन में दिखाई दे, ठीक है, ये जो जोन है या एटीन एटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड का जो लेवल है, ये मार्केट में बहुत स्ट्रॉन्ग बाइंग लेवल है, ठीक है, इसके नीचे मार्केट नहीं जाना चाहिए। परंतु आज अब मार्केट उसके नीचे गया और तुरंत उसके बाद मार्केट रिकवरी दिखाई। और ये मैंने हमने हमने लेवल क्यों डिस्कस किया था, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस है ये मार्केट में एक सपोर्ट की तरह बिहेव करेगा आगे आने वाले समय में। तो अब देख लेते हैं कि अब मार्केट किस तरह का मोमेंटम कर सकता है। तो सबसे पहला मैं आपसे यही कहूँगा कि देखिए <clears throat> जब भी मार्केट, जब भी कोई स्टॉक, कोई पर, आ, कोई मार्केट जब भी ऑल टाइम लो पर होता है और जब ऑल टाइम हाई पे होता है तो उस डायरेक्शन में मार्केट खासकर लो जाने पे टाइम पे बहुत तेज़ी से मूव करता है, अपसाइड पर भी मार्केट मूव करता रहता है, ठीक है, तेज़ी से। अब वो क्यों मूव करता है उसका मैं कारण बताता हूँ आपको। देखिए क्या होता है ना कि हर व्यक्ति, हर जो, आ, हर जो व्यक्ति जो ट्रेड कर रहा है ना, वो मार्केट में एक्सट्रीम टॉप ढूंढने की कोशिश करता है या तो बॉटम ढूंढने की कोशिश करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा ना, मार्केट जब भी एक छोटा सा रिट्रेसमेंट दिखाएगा तो मार्केट में यहाँ पर लोग शॉर्ट करना शुरू हो जाएंगे कि बॉस यहाँ पर मार्केट नीचे जा सकता है, यहाँ से मार्केट भी बहुत ऊपर जा चुका है और कितना ऊपर जाएगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। या फिर जब मार्केट नीचे जा रहा होता है या स्टॉक नीचे जा रहा होता है, तब जब भी एक छोटा सा अपसाइड मूवमेंट मिलता है ना, तो यहाँ पर लोग बाय करना शुरू कर देते हैं कि यार यहाँ से तो मार्केट इतना नीचे आई गया है, अभी इतना और कितना नीचे जाएगा, यहाँ से ऊपर जाने की संभावना बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और फिर जब मार्केट ऑपोजिट फिर से मूव करता है तो यहाँ पर जिन लोगों ने बाय किया होता है या यहाँ बाय किया होता है, यहाँ स्टॉप लॉस लगाया होता है अपना, उनके स्टॉप लॉस ट्रिगर होते हैं और फिर मार्केट और तेज़ी से नीचे जाता है। या फिर सिमिलर केस यहाँ पर जब लोगों ने आ, सेल किया तो यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया हुआ है, तो यहाँ से जब ऊपर जाएगा ना तो फिर और स्टॉप लॉस ट्रिगर करता हुआ तेज़ी से अपसाइड पर मूव करेगा, ठीक है। तो वैसा ही कुछ कुछ जब जब मार्केट आपको ऐसा दिखाई देगा ना, तब तब आपको बाय मार्केट में सोच के चलना है कि जब भी मार्केट हाई क्रॉस करेगा तो मुझे बाय करने का मार्केट में प्लान करना है ऑल टाइम हाई के आसपास। कभी भी मार्केट को शॉर्ट करने की मत सोचिए। देखिए बात इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आपने एंट्री कब ली, बात इंपॉर्टेंट ये है कि आप ट्रेंड में कब तक बने रहे। ऐसा भी हो सकता है कि आपने बहुत अच्छी एंट्री यहां पर इस तरह से मार्केट ढूंढ ली और मार्केट मान लीजिए बहुत नीचे भी चला गया, परंतु आप तो यहीं पर निकल गए। फिर इस, इस पर्टिकुलर चीज को करने का मतलब क्या है, राइट? जब आप ट्रेंड में उतने लंबे समय तक रुकेंगे ही नहीं तो फिर आप, फिर तो वो बंदा ज़्यादा अच्छा है जिसने यहाँ पर एंट्री ली और यहाँ पर एग्जिट ली, आप तो इतने में निकल गए, ये बंदे ने इतना बड़ा कैप्चर किया, ठीक है। तो यहाँ से आप ये एग्जाम्पल से समझ गए होंगे कि टॉप फाइंड करना या बॉटम फाइंड करना मार्केट में उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप उस ट्रेंड में कितने समय तक हो वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पैसा तो उसी से ही बनेगा आपका। इस चीज़ से पैसा नहीं बनेगा कि देखो मैंने तो टॉप ढूंढ लिया था, अब ढूंढने के बाद आपने क्या किया, <clears throat> ठीक है, वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आ, मेरी रिक्वेस्ट आपसे यही रहेगी कि आ, मार्केट में टॉप वगैरह ढूंढने से बजाय मार्केट को फॉलो करते चलिए, ठीक है। जब मार्केट आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट कर देगा या जब आपने फ्रेश बाय किया और फिर आपने मार्केट ने आपका स्टॉप लॉस हिट कर दिया, तो आपके लिए इंडिकेशन हो जाएगा कि हाँ यहाँ से मैं थोड़ा सा अलर्ट हो जाऊंगा, मार्केट में एक मुझे बेरिश सेंटिमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो कुल मिला के बात इतनी सी है कि मार्केट अभी भी अप ट्रेंड में है, ठीक है। तो किसी भी तरह का यहाँ पर शॉर्ट वॉर्ट मार्केट में मत करो, ठीक है। और जब जब अभी यहाँ से मार्केट में आपको ये थोड़ा सेल ऑफ दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, परंतु मेरी एडवाइस यही होगी कि जब तक मार्केट में आपको डिसाइसिवली, जब मार्केट इस पर्टिकुलर 18,400 के जब तक नीचे नहीं मूव करेगा ना, इसके नीचे इसके नीचे ही हम सेल के लिए सोचेंगे। इसके ऊपर मैं अभी सेल के लिए यहाँ पर नहीं सोचूंगा किसी भी तरह का मार्केट में, ठीक है। तो अगर यहाँ से मार्केट 18,600 के ऊपर जाता है, ठीक है, इस पर्टिकुलर लेवल से ऊपर जाता है, तो फिर से मैं यहाँ पर बाय करने का प्लान करूंगा। जिनके पास लॉन्ग ट्रेड है, जिन्होंने यहाँ पर एंट्री लिया है, वो अपनी लॉन्ग ट्रेड होल्ड करके रखें, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। और स्टॉप लॉस आपका 18,400 के नीचे होना चाहिए, ओके। और सिमिलरली अब BANKNIFTY का हम बात करते हैं। BANKNIFTY में हमने ये डिस्कशन किया था कि अगर मार्केट इस पर्टिकुलर रेंज में अगर ओपन होता है ना, तो आपको अपसाइड या डाउन साइड एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अब मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ, फिर से मार्केट ने क्या किया, एक रेंज बना दिया, ठीक है। तो हमेशा मैं आपसे ये बात करता हूँ कि जब भी मार्केट गैप अप या गैप डाउन अगर ओपन होना तो थोड़ा सा प्राइस एक्शन के लिए रुक जाइए। और आपको पहला ही पंद्रह मिनट आपको ये बता पता बता दिया आज मार्केट ने, या जब भी मार्केट में देखिए एक बात ये समझिए कि जब मार्केट, खासकर मान लीजिए Nifty या BANKNIFTY, जो भी मार्केट आप ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है, ये जिस जगह पे ओपन हो रहा है अभी, ठीक है, जिस जगह पे मार्केट अगर ओपन अभी ओपन हो रहा है, ये बहुत अच्छा चांस है मार्केट के पास नीचे घुस जाने के लिए, ठीक है। और ये दोनों को पता है, ये बायर को भी पता है, ये सेलर को भी पता है, ठीक है। तो यहाँ से उनको पता है कि अगर मार्केट को हमने यहाँ से ढीला छोड़ दिया, ठीक है, अब भी कुछ समय मतलब पाँच दस पंद्रह मिनट में अगर मार्केट को ऊपर नहीं लेके गए तो यहाँ से बहुत अच्छा चांस है मार्केट के पास नीचे जाने के लिए। और फिर इसी वजह से यहाँ पर इन लेवल्स पर बहुत ज़्यादा एक्टिव बाइंग होती है मार्केट में कि उस लेवल पर मार्केट को ज़्यादा देर रोकने नहीं दिया जाता है, ठीक है। <clears throat> तो सिंपल सी वही बात है कि भाई कि जितना ज़्यादा मार्केट खतरे के रेंज में ट्रेड करेगा उतना ज़्यादा मार्केट भी खतरा है, तो उसको खतरे से बाहर पहले लेके ले जाया जाता है, उसके बाद में मार्केट को फिर मार्केट के बाद अच्छा समय होता है, फिर मार्केट आराम से अपना ट्रेड करता है कि हाँ अब तू भाई खेल, जैसा बच्चा होता है, ठीक है, उसको आपको पता है कि भाई कि इस जगह पे उसको नहीं खेलने देना, इस जगह पे खेलेगा तो अपने कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यहाँ पर कुशन वुशन है बढ़िया से, वो अपना कूदे फांदे उसको नहीं लगेगी चोट, तो पहले उसको उठा के एक सेफ जोन में ला के डाल दिया जाता है। वैसे ही मार्केट में किया जाता है कि बस यहाँ पर ओपन हुआ तो यहाँ से बहुत अच्छा चांस है मार्केट में कि बॉस मार्केट यहाँ से फिर अगर यहीं पर मार्केट है तो फिर मार्केट के बाद बहुत अच्छा चांस है कि मार्केट नीचे चला जाएगा, तो पहले पहले मार्केट को एक सेफ जोन में ले जाया जाता है, ठीक है। फिर इस पर्टिकुलर स्विंग के ऊपर मार्केट ट्रेड होता है, फिर एक अच्छा ब्रेकआउट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। BANKNIFTY में भी मेरा यही व्यू है अभी के लिए तो, कि अभी आप यहाँ पर BANKNIFTY तो मेरे हिसाब से अभी थोड़ा कंफ्यूजन स्टेट में है, क्योंकि नीचे आप देखेंगे ना मार्केट में ये सपोर्ट लेवल्स हैं, ठीक है, अपसाइड में मार्केट में रेजिस्टेंस लेवल्स हैं, तो किसी भी तरह के लंबे ट्रेड आपको यहाँ नहीं मिलेंगे। छोटे मोटे आप मार्केट में स्विंग ट्रेड कर, मतलब स्विंग क्या छोटे मोटे स्कैल्पिंग वगैरह मार्केट में कर सकते हैं, परंतु आपको लंबे ट्रेड यहाँ मुश-, देखना मुश्किल है, ठीक है। तो यहाँ पर तो BANKNIFTY में तो अभी मैं कहूँगा कि थोड़ा अवॉइड करिए, थोड़ा यहाँ पर एक अच्छा डायरेक्शन मिल जाने दीजिए मार्केट में, फिर हम प्लान करेंगे। एक यहाँ पे हमको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर मार्केट 42,800 के नीचे आता है तो हम यहाँ पर एक सेलिंग का व्यू बनाना मार्केट में शुरू कर देंगे। यहाँ पर सेलिंग, सेलिंग के लिए हम सोचना फिर मार्केट में शुरू कर देंगे, क्योंकि फिर क्या है ना कि मार्केट में प्राइस एक्शन नेगेटिव साइड का बनने लग जाएगा, ठीक है। इस तरह से मार्केट आया, अब यहाँ से मार्केट अगर 82,000 के eighty two, eighty two thou-, not eighty two, forty two thousand eight hundred के नीचे अगर मार्केट आएगा ना यहाँ पर, तो फिर बेरिश प्राइस एक्शन यहाँ पर लोगों को दिखने लग जाएगा, फिर यहाँ पर सेलिंग के लिए मार्केट हो जाएगा। तो जब तक यहाँ पर नहीं आया ना मार्केट, यहाँ से नीचे नहीं जाए, तब तक आप थोड़ा सा निश्चिंत होकर बैठो यहाँ पर, ठीक है, ट्रेड मत लो किसी भी तरह की। या फिर मार्केट अपसाइड पर यहाँ पर चला जाए, यहाँ पर थोड़ा समय बिताए, तो आपको बुलिश साइड पर सोचना है, ठीक है। परंतु अभी कोई भी प्री डिसीजन लेकर मार्केट में नहीं घुस जाना है कि नहीं ये तो नीचे जाएगा, नहीं ये तो ऊपर ही जाएगा, इस तरह से नहीं ट्रेड करिए, ठीक है। <clears throat> तो और बेसिकली अगर मार्केट मान लीजिए, दोनों Nifty और BANKNIFTY के लिए बता देता हूँ कि अगर मार्केट में, खासकर पहले Nifty के लिए बता देता हूँ, अगर मार्केट में कोई भी गैप अप अगर ओपनिंग होती है, ठीक है, तो गैप अप ओपनिंग के केस में थोड़ा सा प्राइस एक्शन देखिए, मुझे लगता है थोड़ा सा सेलिंग आने के ज़्यादा चांसेस हैं up to this particular level which is 18,600, ठीक है, 18,600 तक सेलिंग आने के चांसेस हैं, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग हो जाएगा मार्केट में, क्योंकि मार्केट एक तरफा चले जा रहा है। यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिला था, फिर से यहाँ से बाइंग हुआ है, तो यहाँ पर फिर से आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मार्केट में मिल सकता है, ठीक है। सिमिलरली BANKNIFTY के केस में थोड़ा सा आपको आ, सब्र करना पड़ेगा, प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा, थोड़े आधे घंटे रुक के मार्केट में प्राइस एक्शन देखिए किस तरह का बन रहा है, फिर मार्केट में आप ट्रेड करें BANKNIFTY में। गैप डाउन के केस में भी आपको प्राइस एक्शन पर ही डिपेंडेंट रहना पड़ेगा, ठीक है, वहां पर आपको मार्केट बता देगा कि किस तरह का मार्केट होने वाला है, ओके। <clears throat> कुल मिला के आ, मतलब ओ, ठीक है, Open Interest अगर हम देखते हैं तो Open Interest 18,500 बहुत अच्छा सपोर्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है, और 43,000 BANKNIFTY के लिए एक बहुत क्रूशियल लेवल है, ठीक है। तो यहीं पर ही मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है, forty three, forty three thousand के आसपास ही मार्केट ट्रेड कर रहा है। तो देखते हैं आगे आने वाले समय में किस तरह का मार्केट आपको BANKNIFTY में देखने को मिलेगा। F I I completely bullish है, यहाँ पर आज अच्छे क्वांटिटी में कॉल भी बाय हुए हैं, इंडेक्स फ्यूचर में भी बाइंग हुई है, ठीक है, स्टॉक्स में भी बाय हुआ है, हालांकि हमारे लिए इतना कोई <laughs> सिग्निफिकेंट नहीं है, परंतु एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यही है कि भाई कॉल्स ज़्यादा हैं, पुट्स यहाँ पर नेट में कम है। कुल मिला के बात इतनी सी है कि भैया चार्ट्स मार्केट में बुलिश इंडिकेशन दे रहे हैं, Open Interest बुलिश इंडिकेशन दे रहा है, पीसीआर सब कुछ, और ये तो मैं पुराना दिखा रहा हूँ आपको, sorry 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 really sorry, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो मैं बता रहा था कि भाई सब कुछ यहाँ पर बुलिश इंडिकेशन दे रहा है आपको, ठीक है। तो अगर जैसा मैंने आपको कहा था कि अगर आपको मार्केट ऊपर जा रहा है, ठीक है, संतोष नहीं हो रहा है कि यार कैसे ऊपर जा सकता है ये वो, मतलब हम लोग क्या हमेशा ही सोचने लग जाते हैं कि यार जब देखिए ये सिंपल सा हमारा वो है, ह्यूमन नेचर है, जब समय अच्छा नहीं होगा तो हम यार कितना टाइम तक बुरा समय चलेगा, ठीक है, मतलब ये तो नहीं एग्जाम्पल सही बैठेगा मार्केट के केस में सही है ये कि जब मार्केट ऊपर जाता है तो हम लोग सोचते हैं कि यार कितना ऊपर जाएगा, जाता ही जा रहा है, जाता ही जा रहा है, और फिर नीचे जाता है तो कितना नीचे जाएगा, जाते ही जा रहा है, जाते जा रहा है, कब ऊपर जाएगा। तो हम किसी भी सिचुएशन से संतुष्ट नहीं है। रेंज में रहेगा मार्केट, यार रेंज में ही है यार, कहीं भाग ही नहीं रहा है मार्केट, क्या मार्केट है, तो घटिया मार्केट हो गया, ठीक है। तो दिक्कत यही है केवल, परंतु अगर जब जब मार्केट ऊपर जाए, नहीं विश्वास है, छोटी क्वांटिटी एक दो लॉट आप ट्रेड करिए मार्केट में, मार्केट अपसाइड पर ब्रेकआउट देता है तो बाय करिए, वहां पर ज़्यादा होगा तो स्टॉप लॉस हिट होगा, right. Market all time high अगर मार्केट क्रॉस करेगा तो फिर और अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। मेरा कुल मिला के यही है कि बॉस कि मार्केट एक अच्छी जगह पर है अभी भी, ठीक है, लोअर लेवल्स को रेस्पेक्ट कर रहा है जब तक, तब तक मार्केट बुलिश है हमारे लिए, ठीक है। आप कृपया करके लॉन्ग ही जाएं, शॉर्टिंग ना करें प्लीज़ ऑल टाइम हाई के आसपास, ठीक है। जब तक कि आपको इंडिकेशन नहीं देगा मार्केट तब तक ना करो कुछ ऐसा, ठीक है। 18,600 के आसपास एक फ्रेश बाइंग आप कर सकते हैं मार्केट में, ठीक है। और अगर मार्केट मान लीजिए गैप डाउन वगैरह ओपन हो जाता है तो थोड़ा सा रुक जाइए, मार्केट में ट्रेड मत करिए। ये जो बड़ी कैंडल मार्केट ने बनाई है ना, ठीक है, इसके अंदर अगर मार्केट ओपन हो जाता है, और ये देखेंगे बुलिश एनगल्फिंग फिर से दिखा रहा है मार्केट डेली पर भी, वीकली पर बनाई फिर डेली पे बनाई है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मार्केट मान लीजिए कि फ्लैट अगर ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है और मार्केट यहीं कहीं पर रहता है तो ट्रेड मत करिए किसी तरह का, जब तक आपका ये पर्टिकुलर लेवल नहीं निकल रहा है, 18,600 नहीं निकल रहा है, तब तक मार्केट में कृपया करके ट्रेड ना करें। उसके बाद ही हम ट्रेड प्लान करेंगे। अगर मार्केट नहीं क्रॉस करता है तो नहीं ट्रेड करेंगे, ठीक है। कुल मिला के बात इतनी सी है। बढ़ते हैं हम लोग dollar के एनालिसिस की तरफ। dollar अभी भी ऑलमोस्ट उसी रेंज में है, ठीक है। यहाँ से अगर मार्केट इस पर्टिकुलर लेवल eighteen eighty one point five के नीचे जाता है, अगर 81.5 के अगर नीचे जाएगा, क्लोजिंग अगर बेसिस पे हम मार्केट क्लोज कर देगा ना नीचे, तो हम फिर यहाँ पर सेलिंग का प्लान करेंगे। जब तक इसके नीचे क्लोज नहीं दे रहा है ना तब तक हम स्ट्रैंगल स्ट्रैडल में जुटे रहिए, किसी भी तरह का यहाँ पर दिमाग लगाने की अभी ज़रूरत नहीं है कि आ, सब हालांकि देखिए रेजिस्टेंस है, आ, परंतु मैंने वही कहा कि आप पहले से मन बना के कहीं पे मत घुसिए कि नहीं ऐसा ही होगा, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही होगा, ठीक है। मार्केट में कुछ भी हो सकता है बॉस, आपने जो नहीं सोचा है आ, वो सब कुछ हो सकता है, ठीक है। प्रकृति ही ऐसी है यहाँ पर, मतलब मार्केट की नहीं, एक्चुअली में नेचर ऐसा है कि आपको यहाँ पर वो चीज़ देखने को मिलेंगी जो आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आ, उससे अच्छा है कि हम मार्केट में वही है कि बस ये अगर ऐसा होने वाला है मार्केट में तो मैं यहाँ पर एंट्री नहीं लेकर यहाँ पर एंट्री लूँगा और एग्जिट समवॉट यहाँ पर ले लूँगा, ठीक है। जब मार्केट अपसाइड जा रहा होगा तो मैं इतना कैप्चर कर लूँगा, मेरे लिए बहुत है, ठीक है। बश, बजाय यहाँ पर एंट्री लिया और यहाँ पर एग्जिट ले लिया, इतना ठीक है, आप समझ गए होंगे मैं जो समझाना चाह रहा हूँ। इसी के साथ हमेशा की तरह जो मैं कहता हूँ कि कैपिटल आपका है, बचा के ट्रेड करो, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, हेज के साथ ट्रेड करिए एंड, uh, हमेशा की तरह नहीं समझ में आ रहा तो मत ट्रेड करो, ठीक है। And have a safe and happy trading, be sensible, bye.